Hello friends, welcome to the study 2.0। मैं हूं आपका दोस्त राहुल। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं 4 December 2023 के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों चलते हैं, आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष मौसम के अध्ययन के लिए ए डब्ल्यू ई मिशन कौन लॉन्च करेगा, आपसे पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है नासा। नासा इसका राइट आंसर है। नासा यूएसए की स्पेस एजेंसी है, याद रखें। और अंतरिक्ष मौसम के अध्ययन के लिए नासा जो है कंपनी जो कि यूएसए की है, स्पेस स्पेस एजेंसी, ये अंतरिक्ष मौसम विज्ञान के लिए काम करती है। और वायुमंडलीय परत जिसे बोलते हैं मेसोपास का अध्ययन, याद रखें। और समुद्र तल से 87 किलोमीटर ऊंचाई पर स्थित है। इसी के अध्ययन के लिए इसे लॉन्च किया गया है नासा। जो और इस बात को जान ले कि पृथ्वी, पृथ्वी के जो मंडल होते हैं, सबसे पृथ्वी का जो निचला मंडल होता है उसे क्षोभ मंडल कहते हैं, उसके ऊपर समताप मंडल होता है, फिर मध्य मंडल, फिर आयन मंडल और सबसे ऊपर जो होता है बहिर्मंडल होता है। याद रखें जो होता है मौसम की सारी जो घटनाएं होती हैं मौसम संबंधी, वो क्षोभ मंडल में घटनाएं होती हैं, मौसम के संबंधित जो घटनाएं होती हैं क्षोभ मंडल। और जो हमारा जो ओजोन परत स्थित है वो समताल मंडल में स्थित है ओजोन परत, इस बात को याद रखें। कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे, जैसे कि आपसे पूछा गया है कि आर्टेमिस मिशन जो किसने लॉन्च किया है, तो नासा ने इसे लॉन्च किया है। मनुष्यों को पुनः चांद पर भेजना इसका उद्देश्य है। तो जो आर्टेमिस मिशन है ये नासा द्वारा लॉन्च किया जाएगा, याद रखें। लूपेक्स, लूपेक्स किसका मिशन है आपसे पूछे तो ये जो है इसरो और जाक्सा जो कि जापान की कंपनी है, और जो है इसरो ये भारत की है, ये दोनों मिलकर जो लूपेक्स मिशन लॉन्च करेंगे, याद रखें। और ये चांद के ध्रुवी पोल की स्टडी करेगा। अगला हमारा है कि Aditya L one mission, Aditya L one mission ये 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया था। किस रॉकेट से आपसे पूछे तो ये उसका रॉकेट है जिस रॉकेट से लॉन्च किया गया है, P S L V C fifty seven rocket से आदित्य एल वन मिशन को 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया है। और चंद्रयान जो 3 है इसे 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है। L B M third M four rocket के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। ये सारे important points है, सब जरूर नोट डाउन करके रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं बता दूं, यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा दो है। आपसे पूछा गया है कि चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किसे मिला है? तो वो दिया गया है एंडलेस बॉर्डर्स को दिया गया है। याद रखें, इसमें इनकी जो राशि मिली है चालीस लाख रुपए राशि दी गई है। और इसका जो गोल्डन पीकॉक पुरस्कार है इसका आयोजन इस बार गोवा में किया गया है। ये चौवन नंबर का क्रम है। आपसे पूछे कौन से क्रम का आयोजन किया गया है जो गोल्डन पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, तो चौवन नंबर का है जिसका आयोजन गोवा में किया गया है। और इसमें जो ओपनिंग फिल्म थी वो कैचिंग डस्ट थी, ये ये बात याद रखें। ओपनिंग फुल जो फिल्म पूछे तो कैचिंग डस्ट बताएंगे और क्लोजिंग फिल्म जो इसमें थी वो the featherweight थी, याद रखें। ठीक है, कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे इस प्रश्न से। आपसे पूछा गया है कि सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म में एक्टर कौन थे, तो अल्लू अर्जुन सर्वश्रेष्ठ बेस्ट एक्टर चुने गए सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म में। और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ये अब की बार वहीदा रहमान को दिया गया है। और सैंतीसवां अंतर जो सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल का आयोजन जो किया गया है इस बार वो गोवा में किया गया है, याद रखें। और इसका जो शुभांकर था मोगा था और इसमें जो पहला स्थान प्राप्त किया है वो महाराष्ट्र ने प्राप्त किया है। पूछे आपसे सिग्मो महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो ये गोवा का उत्सव है सिग्मो उत्सव। तो ये सभी important points बनते हैं जो कि परीक्षा के लिए अति ही महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, सभी को नोट डाउन करके रखेंगे दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करेंगे और लाइक तो ज़रूर कर देंगे। ठीक है, तो चलते हैं। तीसरा हमारा प्रश्न है, आपसे पूछा गया है कि हाल ही में ASEAN India grass roots innovation forum का चौथा संस्करण कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो चौथा जो संस्करण प्रारंभ हुआ है Asia India grass roots innovation forum का चौथा जो संस्करण जो प्रारंभ हुआ है वो मलेशिया में प्रारंभ हुआ है, याद रखें। और जो इसका क्रम है वो चौथा क्रम है, इसको भी याद रखेंगे। आज से पूछे आयोजन इसका कहाँ हुआ, तो मलेशिया में हुआ है। ठीक है, इसका आयोजन मलेशिया में हुआ है। और उद्देश्य इसका यह है कि विज्ञान तकनीकी के साथ नवाचार को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। और इसका जो आप पूछे आपसे फर्स्ट कहाँ हुआ, तो जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ। और ये चौथे नंबर का क्रम है। और फर्स्ट वाला आपसे पूछे तो ये जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ। आपसे पूछे मलेशिया की राजधानी तो कुआलालंपुर है और मुद्रा यहाँ की मलेशिया की रिंगिट है, याद रखेंगे। ठीक है, आसियान आया है तो आसियान के बारे में जान लेते हैं। आसियान की जो फुल फॉर्म होती है एसोसिएशन साउथ एशियन East Asian Nation, Association for of South East Asian Nation इसकी फुल फॉर्म होती है। और आसियान की जो स्थापना हुई है उन्नीस सौ सड़सठ में हुई है आसियान की स्थापना। और इसका आसियान का हेडक्वार्टर जो है वो जकार्ता इंडोनेशिया में है। और आसियान के जो देश हैं वो ग्यारह देश हैं, ठीक है। नवीनतम जो ग्यारहवां देश बना है वो तिमोर लिस्ते आसियान का ग्यारहवां देश बना। आपसे पूछे भारत इसका मेंबर है या नहीं, तो भारत इसका मेंबर नहीं है, याद रखेंगे, ठीक है। कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे। आपसे पूछा गया है कि ब्रिक्स 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है, तो साउथ अफ्रीका में इसका आयोजन किया गया है। सीओपी 28 कहाँ पर होगा, तो ये यूएई अबू धाबी में होगा। और एससीओ 2023 की बैठक कहाँ पर हुई, तो भारत में हुई, याद रखें। और सभी important points है, सभी को याद रखेंगे ज़रूर से ज़रूर, परीक्षा के लिए अति ही महत्वपूर्ण है। जो भी परीक्षाएं आगामी होने वाली हैं सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण पॉइंट होने वाले हैं। आपसे पूछे जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस कहाँ पर होगा, तो बर-, ब्राज़ील में होगा, याद रखें। जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस ब्राज़ील में होगा। और जो 2023 का हुआ था वो भारत में हुआ था, इस बात को याद रखें। और जी सेवन की बात करें तो जी सेवन दो हज़ार तेईस ये भी जापान में हुआ था इस बार, ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, आपसे पूछे हाल ही में किस देश के अनाक क्राकाटोआ ज्वालामुखी में शक्तिशाली विस्फोट हुआ है, तो ये जो विस्फोट हुआ है क्राकाटोआ ज्वालामुखी में हुआ है, जो कि इंडोनेशिया में स्थित है। इंडोनेशिया इसका राइट आंसर है। क्राकाटोआ ज्वालामुखी जो है वो इंडोनेशिया में स्थित है, सुंडा जलसंधि में, याद रखेंगे। ये माउंट सिनाबुंग और माउंट मेरापी ये जो ज्वालामुखी हैं ये भी इंडोनेशिया में स्थित हैं, याद रखेंगे। आपसे पूछे माउंट मेरापी और माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी कहाँ स्थित है, तो इंडोनेशिया में स्थित है। कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे इस प्रश्न से। आपसे पूछा गया है कि स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी ये भूमध्य सागर का प्रसाद प्रकाश स्तंभ इसे कहते हैं स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को। मोला मोना लोवा ज्वालामुखी आपसे पूछे तो ये हवाई द्वीप यूएसए में स्थित है। और विसुवियस और एटना ज्वालामुखी ये इटली में स्थित है। माउंट कोटोपैक्सी ज्वालामुखी जो है वो इक्वाडोर में स्थित है। माउंट ताल ज्वालामुखी ये फिलीपींस में स्थित है, माउंट ताल ज्वालामुखी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव है। आपसे पूछा गया है कि प्रतिवर्ष फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है, तो ये उनतीस नवंबर को मनाया जाता है, याद रखें उनतीस नवंबर को फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जो यूएनए है वो दो राष्ट्रों में इसको बांटने का प्रयत्न किया, एक अरब देश और एक यहूदी इजराइल देश बनेगा, ठीक है, याद रखें।
इजराइल से सीमा बनाने वाले देश, इजराइल से सीमा बनाने वाले देश जो है इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। इजराइल से जो सीमा बनाने वाले देश हैं वो पांच देश हैं, चार देश हैं, याद रखेंगे। एक तो लेबनान है, दूसरा सीरिया है, तीसरा जॉर्डन और मिस्र है। ये चार देश जो है इजराइल से सीमा बनाते हैं। जो लेबनान है उसकी राजधानी बेरूत है और सीरिया की राजधानी दमिश्क है, जॉर्डन की अम्मान और मिस्र की काहिरा राजधानी है। एक राजधानियाँ याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट राजधानियाँ हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन रामबाण की बात करते हैं, कुछ बातें याद रखना, रामबाण बातें है। ऑपरेशन विजय, ऑपरेशन जो विजय है वो इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। आपसे पूछे ऑपरेशन विजय किससे संबंधित है, तो ये इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने से संबंधित है, इसलिए चलाया गया था। ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड की शुरुआत कहाँ पे हुई? ये हमास ने इसकी शुरुआत की है। मृत सागर, मृत सागर जो है ये जॉर्डन और वेस्ट बैंक की सीमा पर स्थित है। जॉर्डन और वेस्ट बैंक की सीमा पर स्थित है जॉर्डन मृत सागर, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, हाल ही में दुनिया की पहली सौ प्रतिशत सतत विमानन ईंधन का उपयोग करने वाली वाणिज्य एयरलाइंस कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वर्जिन अटलांटिक एयरलाइंस, ठीक, वर्जिन अटलांटिक एयरलाइंस है। और विश्व की पहली वाणिज्य एयरलाइंस जो कि सौ परसेंट क्लीन फ्यूल का प्रयोग करेगी, इसीलिए वर्जिन अटलांटिक एयरलाइंस इसका राइट आंसर है। इस ये जो है उड़ान जो है इस जो भरने वाली है वो लंदन से न्यूयॉर्क के बीच ये उड़ान भरेगी और विमान जो है वो बोइंग सात सौ सतासी विमान जो इसका नाम है, विमान का नाम बोइंग सात सौ सतासी। तो इस बात को भी याद रखेंगे, नोट डाउन करके रखेंगे। कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे। आपसे पूछा गया है कि ऑक्टेन नंबर, ऑक्टेन नंबर जो होता है वो प्रोटीन जो पेट्रोल की शुद्धता का पता लगाने के लिए ऑक्टेन नंबर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जिसका सौ प्रतिशत ऑक्टेन नंबर होगा वो उतना ही शुद्ध पेट्रोल माना जाएगा। और सीटेन नंबर आपसे पूछे तो ये डीजल की शुद्धता का पता लगाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। पेट्रोल में मेथेनॉल, पेट्रोल में जो मेथेनॉल होगा वो बीस परसेंट मेथेनॉल का यूज किया जाएगा पेट्रोल में। भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं आपसे पूछे तो हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है, हाल ही में तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती है? तो इसका जो राइट आंसर है पंजाब। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे।
पंजाब इसका राइट आंसर है। जो सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी है इसका आयोजन जो है चेन्नई में किया गया है। चेन्नई चेन्नई के राधा कृष्णन स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया है और जो ये तेरहवें क्रम का है, इसको बात को याद रखें। और विजेता इसका जो पंजाब रहा और उप विजेता हरियाणा रहा। ये विजेता और उप विजेता याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, कुछ रामबाण बातें और याद रखेंगे। आपसे पूछा गया है कि टोक्यो ओलंपिक में हॉकी में कौन सा पदक प्राप्त किया गया था? तो रजत पदक जो है हॉकी में प्राप्त किया गया था टोक्यो ओलंपिक में। और टोक्यो जो है टोक्यो ओलंपिक में भारत की जो रैंक थी वो अड़तालीसवीं रैंक थी, याद रखें। और कुल पदक इसमें सात थे, एक गोल्ड था और दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज थे। गोल्ड नीरज चोपड़ा ने जीता था, याद रखें। 2024 का टोक्यो जो 2024 का जो टोक्यो ओलंपिक होगा वो पेरिस में होगा और 2028 का जो टोक्यो ओलंपिक होगा वो लॉस एंजल में होगा। और एशियन गेम का आयोजन जो हुआ है वो होंगजाओ में हुआ है, जो कि उन्नीसवें नंबर का क्रम है, याद रखें। भारत की रैंक इसमें चौथी थी और फर्स्ट नंबर पे चीन और सेकंड नंबर पे जापान इसमें आया था। एशियन गेम जो था वो उन्नीसवें नंबर का था, जिसका आयोजन होंगजाओ में हुआ था। हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन जो हुआ है वो उड़ीसा में हुआ है और ये पंद्रहवें नंबर का क्रम है। शुभांकर इसका ओली था और विजेता जर्मनी और उप विजेता जो था वो था जो बेल्जियम था, इसका उप विजेता। जो हॉकी वर्ल्ड कप उप विजेता था वो बेल्जियम था और विजेता जर्मनी था, ठीक है। और आयोजन इसका जो उड़ीसा में किया गया था, इसका आयोजन याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा एट है कि दो सौ सतासी किलोमीटर लंबी भारत की सबसे बड़ी सर्कुलर रेलवे कहाँ स्थापित होगी? तो बेंगलुरु में इसकी ये स्थापित किया जाएगा, बेंगलुरु में। इसका राइट आंसर है। भारत की सबसे सर्कुलर रेलवे स्टेशन हो और इसका आयोजन जो है बेंगलुरु में इसका आयोजन किया जाएगा। इसकी लंबाई दो सौ सतासी है, याद रखें दो सौ सतासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। और इस अभी वर्तमान में जो है वो चेन्नई में है दो सौ सैंतीस किलोमीटर, ठीक है। वर्तमान में जो है चेन्नई में है, लेकिन आने वाले समय में दो सौ सतासी किलोमीटर ये बेंगलुरु में होने वाली है। कुछ बातें याद रखेंगे। सबसे लंबे प्लेटफॉर्म से पूछे तो सिद्धू रुधा स्वामी प्लेटफॉर्म है जो कि कर्नाटक में स्थित है, एक दशमलव पाँच किलोमीटर लंबा प्लेटफॉर्म है। और एक वर्थ कमीशन जो है यह रेल बजट को आम बजट से अलग करता है। और रेलवे बोर्ड के जो सीईओ हैं वर्तमान में वो जया वर्मा को बनाया गया है रेलवे बोर्ड का सीईओ, याद रखेंगे।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन है, भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित होगा? तो वो उत्तर प्रदेश में इसकी स्थापना की जाएगी। भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र जो है उत्तर प्रदेश, इसका राइट आंसर है। दूरसंचार उत्कृष्टता के जो है सहारनपुर के उत्तर प्रदेश में स्थापित किया जाएगा और आईआईटी रुड़की के हेल्प से ये स्थापित किया जाएगा। आपसे उत्तर प्रदेश की बात आई तो उत्तर प्रदेश की लोकसभा की सीटें अस्सी हैं, राज्यसभा की सीटें इकतीस हैं, विधानसभा की चार सौ तीन और विधान परिषद की सौ सीटें हैं उत्तर प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा टेन है, आपसे पूछा गया है हाल ही में ग्राम पंचायत बैंकिंग के लिए ए एम ए बैंक किसने लॉन्च किया है? तो इसका जो आयोजन किया गया है उड़ीसा द्वारा किया गया है, उड़ीसा द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। याद रखें, उड़ीसा द्वारा ग्राम पंचायत बैंकिंग के लिए ए एम ए बैंक शुरू किया गया है। तो इसका राइट आंसर है उड़ीसा। दोस्तों दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई है, ये आज का दोस्तों आज का टेन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है रोज़ की तरह तो लाइक करें, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें। ठीक है, यदि आपको इस वीडियो से कोई संबंधित सुझाव देना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, उसको सुधार किया जाएगा जो भी गलतियां हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।